नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand के सत्रह जिलों में आज से खुलेंगे स्कूल, सात जिलों में आठवीं तक के बच्चों की रहेगी छुट्टी। Jharkhand में एक फरवरी से स्कूल समेत कई अन्य चीज़ों में छूट दी गई है। राज्य के सत्रह जिलों में सभी स्कूल खुल जाएंगे। वहीं Ranchi समेत सात जिलों में कक्षा नौ से ऊपर की क्लास चलेंगी, यानी क्लास आठ तक के बच्चे अब भी स्कूल नहीं जाएंगे। इसके अलावा जिम, कोचिंग और स्टेडियम को भी खोलने की अनुमति दी गई है। इसके साथ ही रात आठ बजे तक ही दुकानें खुलेंगी। सोमवार को आपदा प्रबंधन प्राधिकार की बैठक में स्कूल समेत कई अन्य चीज़ों को खत्म करने संबंधी निर्णय लिया गया। राज्य के सत्रह जिलों में सभी स्कूल एक फरवरी से खोल दिए गए हैं। बता दें, इन जिलों में धनबाद, dumka, गढ़वा, गिरिडीह, गोड्डा, गुमला, हजारीबाग, जामताड़ा, खूंटी, कोडरमा, लातेहार, लोहरदगा, पाकुड़, पलामू, रामगढ़, साहेबगंज और पश्चिमी सिंहभूम में सभी क्लास के स्कूल खुल गए हैं। वहीं Ranchi समेत सात जिलों के बच्चे अब भी ऑफलाइन क्लास ही करेंगे, उन्हें अब भी स्कूल नहीं आना है। इसके तहत Ranchi के अलावा पूर्वी सिंहभूम, बोकारो, चतरा, देवघर, सरायकेला और सिमडेगा में नौवीं से ऊपर क्लास के बच्चे स्कूल जाएंगे। Jharkhand विधानसभा का बजट सत्र 25 फरवरी से 3 मार्च को पेश होगा बजट। Jharkhand विधानसभा का बजट सत्र 25 फरवरी से आरंभ होगा। पहले दिन राज्यपाल रमेश बैस का सदन में अभिभाषण होगा। सोमवार को इस संबंध में मंत्रिमंडल सचिवालय एवं निगरानी विभाग ने आधिकारिक अधिसूचना जारी की। बजट सत्र 25 मार्च तक चलेगा। राज्य सरकार के वित्तीय वर्ष 2022-23 का वार्षिक बजट 3 मार्च को सदन में पेश किया जाएगा। इससे पूर्व 2 फरवरी को अनुपूरक बजट पेश होगा। बजट सत्र में कुल 17 कार्य दिवस होगा। इस दौरान होली का भी अवकाश होगा। Jharkhand बजट में Hemant की पाठशाला में अधिकारियों ने बताई अपनी रणनीति। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने राज्य में सड़कों के निर्माण के लिए ग्रामीण कार्य विभाग और पथ निर्माण विभाग के बीच बेहतर समन्वय बनाने का निर्देश दिया है। सोमवार को चालू वित्त वर्ष की व्यय समीक्षा बैठक में उन्होंने शहरी क्षेत्र में चेक डैम समेत इसके लिए पॉलिसी बनाने की आवश्यकता पर जोर दिया। उन्होंने बैठक में आगामी वित्त वर्ष की प्राथमिकता गिनाई। उन्होंने कहा कि कोरोना संक्रमण की वजह से काम बाधित रहा है, इसका असर कुछ विभागों के कार्यों में दिखा। हमें वित्तीय वर्ष 2022-23 बजट की तैयारी में जुटना है। इस बार सरकार का खर्च को बढ़ाने के साथ साथ संसाधन जुटाने पर जोर है। हमें बेहतर कार्य करना है। राज्य के कल्याणकारी योजनाओं के लिए भी सरकार को राशि की आवश्यकता पड़ेगी। इसके लिए राजस्व संग्रह से संबंधित विभागों को बेहतर परिणाम देना होगा।
वैज्ञानिक सहायक नियुक्ति परीक्षा 24 फरवरी को सीबीटी मोड में होगी परीक्षा। Jharkhand सरकार के गृह विभाग के अधीन कार्यरत राज्य विधि विज्ञान प्रयोगशाला में वैज्ञानिक सहायकों की नियुक्ति के लिए Jharkhand वैज्ञानिक सहायक प्रतियोगिता मुख्य परीक्षा 24 फरवरी 2022 को होगी। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने सोमवार को परीक्षा की तिथि घोषित कर दी है। पंद्रह हजार से कम आवेदन प्राप्त होने के कारण प्रारंभिक परीक्षा की बजाय केवल मुख्य परीक्षा की आयोजन की जाएगी। यह परीक्षा कंप्यूटर आधारित अर्थात सीबीटी मोड में Ranchi के विभिन्न केंद्रों पर होगी। आवेदन देने वाले अभ्यर्थी इस परीक्षा में शामिल होने के लिए प्रवेश पत्र 19 फरवरी से आयोग की वेबसाइट से डाउनलोड कर सकेंगे। Jharkhand में क्षेत्रीय भाषाओं की सूची से हटेगी मगही और भोजपुरी। शिक्षा मंत्री शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने कहा है कि मगही और भोजपुरी क्षेत्रीय भाषाओं की सूची से हटेगी। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने उन्हें यह आश्वासन दिया है। सीएम ने उनसे कहा है कि वह शीघ्र ही इस पर मंथन और विधायक दलों के साथ बैठक कर निर्णय लेंगे। इससे पहले शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो, पूर्व मंत्री मथुरा महतो तथा पूर्व विधायक योगेंद्र महतो ने मुख्यमंत्री से मिलकर क्षेत्रीय भाषाओं की सूची से मगही और भोजपुरी को हटाने की मांग की। मीडिया से बात करते हुए शिक्षा मंत्री ने कहा कि Jharkhand की लड़ाई धनबाद से शुरू हुई थी और अब भाषा का विवाद धनबाद से होने नहीं दिया जाएगा। केंद्रीय बजट से Jharkhand को भी आशाएँ। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण मंगलवार को केंद्रीय बजट पेश करेंगी। इस केंद्रीय बजट को Jharkhand भी तमाम उम्मीदों से देख रहा है। केंद्र से वित्तीय मद और अधूरी रेल परियोजनाओं में केंद्र के सहयोग की दरकार राज्य को हमेशा से ही रही है। राज्य सरकार समय समय पर इन मांगों को केंद्र के समक्ष उठाती रही है। अब देखना है कि बजट का पिटारा जब खुलेगा तो Jharkhand की झोली में क्या आता है। Jharkhand में लगाई गई सभी पाबंदियाँ खत्म। Jharkhand में कोरोना संक्रमण के कारण लागू की गई ज़्यादातर पाबंदियाँ हटा ली गई है। चंद चीज़ों पर ही पाबंदियाँ जारी रहेगी। आपदा प्रबंधन प्राधिकार की बैठक के बाद मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने इसकी घोषणा कर दी है। Ranchi, पूर्वी सिंहभूम, चतरा, देवघर, सरायकेला, खरसावां, सिमडेगा, बोकारो में विद्यालय में कक्षा नौ एवं इससे ऊपर की कक्षा के संचालन की अनुमति दी गई। वहीं Jharkhand के शेष जिलों में विद्यालय में कक्षा एक एवं इससे ऊपर की कक्षा के संचालन की अनुमति दी गई है। उच्च शिक्षा के संस्थान जैसे कॉलेज, यूनिवर्सिटी, आईटीआई के खोलने की अनुमति दी गई। सभी जिम, खिलाड़ियों के लिए स्विमिंग पूल खोलने की अनुमति दी गई है। श्रम प्रवर्तन पदाधिकारी बनने के लिए भी Jharkhand से मैट्रिक इंटरमीडिएट अनिवार्य। Jharkhand में श्रम नियोजन एवं प्रशिक्षण विभाग के अधीन श्रम प्रवर्तन पदाधिकारी को होने वाली नियुक्ति में भी अब सामान्य श्रेणी के अभ्यर्थियों के लिए Jharkhand के शैक्षणिक संस्थानों से मैट्रिक और इंटरमीडिएट उत्तीर्ण होना अनिवार्य होगा। आरक्षित श्रेणी के अभ्यर्थियों पर यह अनिवार्यता लागू नहीं होगी। राज्य सरकार द्वारा गठित श्रम प्रवर्तन पदाधिकारी नियुक्ति नियमावली में यह प्राविधान किया है। कैबिनेट की स्वीकृति के बाद विभाग ने यह नियमावली लागू करते हुए संकल्प जारी कर दिया है। नियमावली के अनुसार श्रम प्रवर्तन पदाधिकारी की नियुक्ति Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग के माध्यम से होगी।
चतरा जेल में रात में छापेमारी, मचा हड़कंप। जेल से पार्टी मनाने का फोटो सार्वजनिक होने के बाद अब प्रशासन बेहद सक्रिय हो गया है और अलग अलग जिलों में जेलों में लगातार छापेमारी प्रक्रिया चल रही है। इसी का नतीजा है कि जेल प्रशासन के साथ साथ जेल में बंद कैदियों के बीच हड़कंप मच गया है। उपायुक्त अंजलि यादव और पुलिस अधीक्षक राकेश रंजन ने संयुक्त रूप से रविवार की देर रात मंडल कारा में औचक छापेमारी की। छापेमारी के क्रम में विभिन्न वार्डों से तंबाकू और गुटखा बरामद किया गया है। Jharkhand में कोरोना के 733 नए केस मिले, जबकि उन्नीस सौ इक्यासी मरीज स्वस्थ हुए हैं। वहीं Jharkhand में कुल एक्टिव केस की संख्या चौंसठ सौ अंठानवे है। भारत में एक लाख इकसठ हज़ार पाँच सौ अड़तीस नए केस मिले, जबकि दो लाख पचास हज़ार नौ सौ तिरानवे मरीज स्वस्थ हुए। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या सत्रह लाख छत्तीस हज़ार आठ सौ इकतीस है। भोजपुरी, मगही, मैथिली भाषा को लेकर Jharkhand में घमासान। Jharkhand भाजपा के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष रविंद्र राय ने सोमवार को राजधानी Ranchi में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर Jharkhand की हेमंत सोरेन सरकार पर जमकर शाब्दिक प्रहार किया। दो टूक कहा कि भोजपुरी, मगही, मैथिली भाषा विवाद में हेमंत सोरेन सरकार दोमुही नीति अपना रही है। भाजपा नेता रविंद्र राय ने कहा कि एक ओर हेमंत सोरेन की सरकार उत्पातियों को उकसा रही है, वहीं प्रशासन को भी मूक दर्शक बना रही है। सरकार के खिलाफ ही नारेबाजी करा रही है। पूर्व सांसद ने यह भी कहा कि स्थानीय भाषा को लेकर चल रहे आंदोलन के पीछे संगठित शक्तियां काम कर रही है। तीन दिन से धरने पर बैठे मोराबादी के दुकानदारों से मिले पूर्व मंत्री। राजधानी के मोराबादी मैदान में सोमवार को भी फुटपाथ दुकानदारों की दुकानें बंद रही। दुकानों का डेरा डालो घेरा डालो आंदोलन भी चल रहा है। इसके तहत दुकानदार मोराबादी में धरने पर बैठे हुए हैं। धरना स्थल पर ही खाना बनाते हैं और रात को भी दुकानदार यहीं बैठे रहते हैं। दुकानदारों का एक प्रतिनिधिमंडल रोशन कुमार के नेतृत्व में पूर्व मंत्री के एन त्रिपाठी के साथ डीसी ऑफिस जाकर छवि रंजन से मिला। दुकानदारों का कहना है कि डीसी ने आश्वासन दिया है कि जिला प्रशासन उनकी बात को समझेगा। रोशन कुमार ने बताया कि उनके धरना स्थल पर पूर्व मंत्री के एन त्रिपाठी पहुंचे और दुकानदारों का दुख दर्द सुना। Jharkhand के सत्रह जिलों में कक्षा एक से बारहवीं तक खुलेंगे स्कूल। स्वास्थ्य मंत्री। Jharkhand में पहली से बारहवीं तक के स्कूलों को एक फरवरी से खोलने का ऐलान हो गया है। राज्य के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने बताया कि अभी राज्य के सत्रह जिलों में ही पहली से बारहवीं तक के छात्रों की कक्षाएं शुरू होंगी। वहीं Ranchi, पूर्वी सिंहभूम, बोकारो, देवघर, सरायकेला और सिमडेगा में नौवीं से ऊपर के छात्रों के लिए ही स्कूल खुलेंगे। सरकार ने इसके साथ ही स्टेडियम और कोचिंग सेंटर भी खोलने का निर्णय लिया है, लेकिन रात आठ बजे से प्रतिबंध लागू रहेंगे।
Jharkhand में कोचिंग, शादी विवाह में गेस्ट की संख्या बढ़ी। Jharkhand में कोरोना की स्थिति में सुधार को देखते हुए स्कूल, कॉलेज और कोचिंग को खोलने का फैसला लिया गया है। वहीं इसके साथ साथ शादी विवाह में गेस्ट की संख्या भी बढ़ाने की इजाज़त दे दी गई है। जिम और स्टेडियम भी खोल दिए जाएंगे। हालांकि दुकानें रात आठ बजे तक ही खुल सकेंगी। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में Jharkhand राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकार की बैठक में लिए गए फैसले मंगलवार से लागू होंगे। स्वास्थ्य एवं आपदा प्रबंधन मंत्री बन्ना गुप्ता ने फैसले के बारे में जानकारी देते हुए बताया कि राज्य के सत्रह जिलों में कोरोना की स्थिति में सुधार को देखते हुए सभी स्कूल कॉलेज को खोलने का फैसला लिया गया है। शारीरिक शिक्षा प्रशिक्षित शिक्षक संघ ने ज्ञापन सौंपा। Jharkhand शारीरिक शिक्षा प्रशिक्षित शिक्षक संघ के 10 सदस्यीय प्रतिनिधिमंडल ने Jharkhand के विद्यालयों में शारीरिक शिक्षकों की नियुक्ति से संबंधित मांग को लेकर सोमवार को सिमडेगा के विधायक भूषण बाड़ा को ज्ञापन सौंपा। विधायक ने कहा कि Jharkhand में खेलों का विकास विद्यालय में शारीरिक शिक्षक होने से ही संभव है। उन्होंने प्रतिनिधिमंडल की सारी बातों को गंभीरता से सुनते हुए कहा कि जल्द ही राज्य सरकार के शिक्षा मंत्री से मिलकर इन बातों को रखेंगे और विधानसभा सत्र आने पर शारीरिक शिक्षा शिक्षक के नियुक्ति संबंधित बातों को गंभीरता से उठाएंगे। Jharkhand आंदोलनकारियों का घेरा डालो डेरा डालो आंदोलन 15 फरवरी से। Jharkhand आंदोलनकारी संघर्ष मोर्चा की कोर कमेटी की बैठक सोमवार को हुई। बैठक मोराबादी स्थित विधायक मथुरा प्रसाद महतो के आवास में हुई। इसमें निर्णय लिया गया कि 15 फरवरी से Jharkhand आंदोलनकारियों के मान सम्मान, पहचान, नियोजन, पेंशन, स्वास्थ्य व शिक्षा की सुविधा की मांग को लेकर घेरा डालो डेरा डालो आंदोलन होगा। इसमें बाहरी भाषाओं को Jharkhand में शामिल करने के खिलाफ कड़ा प्रतिवाद दर्ज किया जाएगा। जानकारी दी गई कि 25 फरवरी को मानव श्रृंखला और 1 मार्च को मशाल जुलूस निकालकर मगही, भोजपुरी, अंगिका को स्थानीय भाषा की सूची से बाहर करने की मांग की जाएगी। इसके अलावा 16 फरवरी को गोड्डा, 17 फरवरी को पाकुड़, dumka, साहिबगंज और 18 फरवरी को लोहरदगा, गुमला में धरना कार्यक्रम होगा। इसके अलावा 19 फरवरी को रामगढ़, बोकारो, 20 को कोडरमा, पश्चिमी सिंहभूम, 21 फरवरी को पूर्वी और सरायकेला, 22 फरवरी को धनबाद, जामताड़ा, 23 फरवरी को गिरिडीह में प्रदर्शन होगा। Jharkhand में डिजिटल लॉकर सुरक्षित नहीं, तीन लाख और गहने की चोरी। Jharkhand की राजधानी Ranchi में चोरों का आतंक थमने का नाम नहीं ले रहा है। राजधानी में अब तो डिजिटल लॉकर भी सुरक्षित नहीं है। Ranchi के चुटिया थाना क्षेत्र के कृष्णपुरी रोड नंबर सात स्थित एक घर से करीब तीन लाख कैश और करीब ढाई लाख रुपए के गहने की डिजिटल लॉकर से चोरी हो गई। घर मालिक के द्वारा सौ नंबर पर डायल कर चोरी की सूचना पुलिस को दी गई, जिसके बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने मामले की जांच की। मालिक के आवेदन पर चुटिया थाना में इस सिलसिले में केस दर्ज किया गया।
Ranchi के मोरहाबादी गैंगवार मामले में पांच क्रिमिनल्स गिरफ्तार। मोरहाबादी गैंगवार मामले में पांच क्रिमिनल्स की गिरफ्तारी की गई है। गिरफ्तार अपराधियों के पास से कई हथियार भी बरामद हुए हैं। एसआईटी की टीम ने इन अपराधियों को गिरफ्तार करने में सफलता पाई है। इस बात की जानकारी Ranchi एसएसपी सुरेंद्र कुमार झा ने पत्रकारों को दी। Jharkhand मौसम दो फरवरी से बारिश। Jharkhand में मौसम का मिजाज बुधवार दो फरवरी से फिर बदलेगा। राजस्थान में बने पश्चिमी विक्षोभ का असर दिखेगा। इस कारण तीन फरवरी को राज्य के उत्तरी पूर्वी, मध्य और दक्षिणी में कहीं कहीं हल्के से मध्य दर्ज की बारिश हो सकती है। वज्रपात की भी आशंका है। इसे लेकर मौसम केंद्र ने येलो अलर्ट जारी किया है। मौसम का मिजाज बदलने से मौसम विभाग की माने तो कड़ाके की ठंड के बीच एक बार फिर मौसम में बदलाव दिखेगा और बारिश होगी। राजधानी Ranchi में सुबह से ही धूप खिली है, हालांकि कपकपाती ठंड से राहत नहीं है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.